D.I.D.O. ने अपना recruitment notification जारी कर दिया है और यहाँ पे get through recruitment होने वाली है अगर आपने get exam दिया है तो आप यहाँ पे apply कर सकते हो और यहाँ पे बहुत बड़या recruitment होने वाली है तो क्या है यह recruitment और क्या होगा इसका इसका selection process और आप इसमें कैसे apply कर सकते हो तो सभी के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले है तो वीडियो करेने तक ज़रूर देखे अगर आप को यडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक करना अपने दोस्तों के जाए शेयर जरूर करना ताकि जो भी eligible है वो इसमें apply कर सकता है आपने लाश को चुटो को बहुत बढ़िया response दिया I hope same response आप इस वीडियो को दोगे तो इस वीडियो के लिए like का target रखते है 100 likes तो जल जाके इस वीडियो को like कीजे और 24 hours में 100 like complete कर दिजे ताकि ऐसे वीडियो बनाने के लिए मुझे motivation मिलता रहे तो अभी बात करते है DRDO ने जो recruitment notification निकाला उसके बारे में तो यहाँ पर recruitment notification जारी कर दिया आप यहाँ पर देख सकते हो recruitment and assessment center RAC ने दिल्ली ने अपना recruitment notification जारी कर दिया है और उन्हें कहा कि junior research fellowship के लिए recruitment होने वाली है तो अभी क्या recruitment उसके बारे में बात करते है जिसमें दो number of vacancies है और यहाँ पर computer science वाले और computer engineering वाले अपलाई कर सकते है junior research fellowship के लिए आप recruitment होने वाला है मतलब यह job जो है वो particular period के लिए होने वाला है मतलब आप देख सकते हो यहाँ पर दो साल के लिए आपको यह job मिलेगा junior research fellowship का job यहाँ पर मिल जाएगा यहाँ पर education qualification की बात करें तो bbtq वाले इन computer science वाले अपलाई कर सकते है बट यहाँ पर आपको minimum first class होना चाहिए और आपके पास gate score होना चाहिए computer science में या फिर information technology में तो ही आप अपलाई कर सकते हो मतलब CS में अपने gate exam दिया होना चाहिए तो ही आप अपलाई कर सकते हो कोई भी gate exam वाले अपलाई कर सकते हो यहाँ पर कोई स्पेसिफिकेशन नहीं है कि 2021 वाले जो वैलिडिक स्कूर रहेगा जो लास्त तीन साल का जो गेट स्कूर हो यहाँ पर अपलाई कर सकते है यहाँ पर आप देख सकते हो कौन-कौन से ब्रांचे से कंप्टर के Computer Science Engineering Technology Computer Science and Technology मतलब Computer Science वाले सब यहाँ पर अपलाई कर सकते हैं Computer Networking वाले Computer and Communication वाले Information Science वाले भी अपलाई कर सकते हैं IT वाले भी आप अपलाई कर सकते हैं अभी बात करते हैं इसकी salary के बारे में यहाँ पर आपको salary की बात करें तो 31,000 पर मन की salary आपके मिलने वाली है यहाँ पर इसके साथ साथ आपको HRA और Medical Facility अलग से मिलने वाली है Age Limit के बात करें तो 28 years Age Limit होने वाला है यहाँ पर अगर आप इससे श्टिकनेदेट हो तो आपको 5 सार का Realization और OBC के लिए 3 सार का Realization यहाँ पर मिलने वाला है Applesion Form कैसे बरना है वो भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ बड़ उससे पहले हम बात करते हैं इसके selection process की तो selection process की बात करें तो यहाँ पर personal interview पर selection होने वाला है मतलब पहले आपको application form fill up करना है application form fill up करने के बाद आपको जो first selection है वो gate score के basis पे होगा gate score के basis पे आपको interview के लिए बुलाया जाएगा personal interview के लिए बुलाया जाएगा और जो final selection है वो gate score प्लस interview के marks पे होने वाला है पहले आपको register करना है आपको यहाँ पर register करना है date of birth डालना है आपके 10th roll number डालना पासिंग जो सुभी चीज़े डालनी है आपका 10th का पासिंग और आपको यहाँ पर application form fill up करना है मतलब register करना है register करने के बाद आपको login करके application form fill up करना है तो बहुत simple process है अगर आपको application form बहते समय कोई bit out है तो आप मुझे comment section पूछना में definitely आपको help करूंगा तो इस notification का link और इस website का link में आपको description में दे दूँगा आप आसे भी check कर सकते हो तो फिलाल इस video में इतना ही अग कर सकता हुई कर सकता है